Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे विवेक अग्निहोत्री द्वारा directed film the Kashmir files के बारे में, जो कि आज पूरे देश में सेंसेशन बन चुका है। इसको काफ़ी मात्रा में लोग देखने जा रहे हैं क्योंकि ये लोगों पर इम्पैक्ट डाल रही है। इस फिल्म ने काफ़ी नए रिकॉर्ड बनाए हैं और नए रिकॉर्ड बनाती जा रही है। आफ्टर पेंडेमिक इस फिल्म ने काफ़ी फिल्मों को पीछे छोड़ा है, नए रिकॉर्ड बनाए हैं। दोस्तों, इस समय थिएटर में दो बेहतरीन फिल्में चल रही हैं। एक है Bachchan Pandey, जिसमें कॉमेडी है, ड्रामा है, एक्शन है, मसाला है और फुल एंटरटेनमेंट है। और दूसरी फिल्म द Kashmir files है, जिसमें 1990 में हुए कश्मीरी पंडितों के जेनोसाइड के बारे में बताया गया है। लेकिन क्या आप जानते हैं Bachchan Pandey का पहले दिन का कलेक्शन तेरह करोड़ पच्चीस लाख रुपए रहा, यानी उसने boxoffice पर पहले दिन की कमाई तेरह करोड़ पच्चीस लाख रुपए से की, जो कि पेंडेमिक के बाद काफ़ी अच्छी मानी जा रही है। दूसरी ओर द Kashmir files दो दिन पर दिन नए रिकॉर्ड बनाती जा रही है, उसका आठवें दिन का कलेक्शन उन्नीस करोड़ पंद्रह लाख रुपए रहा। इस फिल्म के पिछले सात दिनों को कलेक्शन देखा जाए तो इस फिल्म ने अट्ठानवे करोड़ रुपए लगभग कमा लिए हैं। इसके आठवें दिन की कलेक्शन जोड़ दिया जाए तो इसने अब तक लगभग 117 करोड़ रुपए की कलेक्शन की है। यह फिल्म Bachchan Pandey से एक हफ्ता पहले रिलीज़ हुई थी और ये फिल्म Bachchan Pandey को काफ़ी टक्कर दे रही है, मगर Bachchan Pandey ने भी काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया है और लोगों को पसंद आ रही है। सैटरडे की बात करें तो लोग इसके पसंद कर रहे हैं और इसे देखने भारी मात्रा में जा रहे हैं। सेकंड डे पर लोगों द्वारा अच्छा रिस्पॉन्स होने के कारण ये फिल्म सेकंड डे पर ऑल इंडिया 16 करोड़ रुपए का कलेक्शन कर सकती है। दूसरी ओर द Kashmir files के बारे में बात करें तो इस फिल्म ने धीमी शुरुआत की, इसके बावजूद ये पिक्चर बड़ी बड़ी मूवीज़ को पीछे छोड़ रही हैं। पहले इसने राधेश्याम और अब Bachchan Pandey को कड़ी टक्कर दे रही हैं, जिसकी वजह से इसने 19 करोड़ 15 लाख रुपए का कलेक्शन किया है। और सेकंड वीकेंड पर सैटरडे का कलेक्शन इसका 20 से 22 करोड़ रुपए माना जा रहा है।